एक बार में बैठे बैठे आप कितना aalu chop खा सकते हो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं यूँ चुटकियों में। बेसन दो चम्मच, एक चम्मच कॉर्नफ्लोर, एक चम्मच चावल का आटा। अब जाएगा इसमें कुछ मसाला। मसाले के लिए मेरा डब्बा खुल नहीं रहा था, थोड़ा टाइम लगा, खुल गया। अब इसमें डालेंगे हम, बताओ क्या क्या, अरे वही जो रेगुलर मसाले डालते हैं, जैसे लाल मिर्ची पाउडर दो छोटी चम्मच, धनिया पाउडर थोड़ी सी जीरा पाउडर और अदरक लहसुन प्याज का पेस्ट बनाकर उसमें पानी डाल देंगे। नमक स्वाद के अनुसार। अरे हाँ, हल्दी पाउडर तो डाल ही गए, हल्दी पाउडर डाले बिना तो बन ही नहीं सकता है मेरा कोई भी रेसिपी। हल्दी पाउडर डालकर बढ़िया से मिला लेंगे, हमारा बैटर बनके तैयार है। ना गाढ़ा रखना है ना पतला रखना है। आलू ग्रेट किया हुआ चार है, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर, थोड़ी सी अमचूर के पाउडर, थोड़ी सी थोड़ी सी नहीं ढेर सारा धनिया पत्ता, चिली फ्लेक्स, थोड़ी सी लाल मिर्च के पाउडर, लाल मिर्च के पाउडर कम ज़्यादा कर सकते हैं, एक चम्मच सरसों तेल, स्वाद और सेहत के अनुसार नमक, सबको डालकर बढ़िया से मिला लेना है और हमारा जो मिक्सचर है आलू का वो बनके तैयार हो गया। बाइंडिंग के लिए आप इसमें थोड़ी सी ब्रेड क्रम्स या फिर आप इसमें थोड़ी सी कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डालूँगी। बढ़िया से मिलाने के बाद हम इसको गोल गोल शेप में चिपटा करके रख लेंगे, प्लेट में सजा लेंगे पूरा के पूरा, क्योंकि तलने के टाइम आसानी होगी। सेम प्रोसेस सारे के सारे एक बराबर जैसा लड्डू बन के तैयार करेंगे और लड्डू को पेड़ा बना लेंगे फिर बाद में। और हमारा जो बैटर था ना, उसमें हम डालेंगे हमारा आलू का पेड़ा और उसमें बढ़िया से बेसन में कोट करके तेल में डालते जाएंगे। और मैं यहाँ पे आपको एक अपना मिस्टेक्स बताती हूँ कि हमने गलती क्या की थी। तो हमारी गलती ये थी ना कि बैटर में ना हमने थोड़ा सा प्याज का जो पेस्ट है वो थोड़ा ज़्यादा डाल दिया था, जिसकी वजह से ये फैल रहा है। तो आप ये गलती ना करें। हमने एक प्याज का पेस्ट बना दिया था जबकि बैटर कम था, हमें आधा प्याज ही डालना चाहिए था। तो कोई बात नहीं। और दूसरी गलती ये है कि हमने एक बार में तेल में ये छः पीस चप डाला हुआ है, तो आप ऐसा गलती ना करें, एक बार में तीन या फिर चार डालें, या फिर आपका कढ़ाई यदि बड़ा है तो इतना डाल सकते हैं। तो ये थोड़ा पलटने में मुश्किल हो रही थी, टूटने के डर ज़्यादा थे। खैर कोई बात नहीं, जाना तो पेटी में है, लेकिन टेस्ट में ना एकदम परफेक्ट बना था और शेप जो है वो भी परफेक्ट है, बट थोड़े से फैल गए हैं मेरी एक गलती के कारण। तो आप ये गलती ना करें और इसे उलट पलट कर दो से तीन बार में हाई फ्लेम पर ही बनाएंगे और हमारा एकदम चटपटा मज़ेदार कुरकुरी aalu chop बन के तैयार है। आप इस aalu chop को बिना घबराए बिना झिझके गेस्ट के सामने भी परोस सकते हैं, शाम के चाय पर भी बना सकते हैं या जब मन करे बनाइए और एंजॉय करिए।
बस मेरी वाली गलती ना करिए। चलिए मिलते हैं फिर से नए video में हमारे नए video के साथ। और हाँ, प्लीज़ फॉलो ज़रूर करिए और Like कमेंट करना ना भूलिए। Bye bye, thanks for full watching.